वेलकम टू अजमेर अजुए आज जम बनाएंगे ब्यावर राजस्थान की सूप्रसे तिल पट्टी आप इस रेसिपी को इस मकर सक्रान्ती जरूर ट्राई कीजिएगा तो चलिए बनाना शुरू करते हैं सबसे पहले एक कड़ाई में एक कप तिल लूँगी ये वेट में 100 ग्राम है हमें इने हलका रोस्ट करना है मैंने यहाँ बिना छिलके वाले तिल लिये हैं जिने दुलेवे तिल भी कहते हैं तिल रोस्ट हो चुके हैं अब मैं कड़ाई को फ्लेम से उतार लूँगी अब मैं तिल पट्टी के लिए शूगर सिरप तयार करूँगी ये मैंने एक कप चीनी ली है जो वेट में 200 ग्राम है अब मैं इसमें आदा कप पानी डालकर चीनी घुलने तक पकाऊँगी चीनी घुल चुकी है अब मैं इसमें एक चोथाई चमस निम्बू का रस डालूँगी इससे हमारे शूगर सिरप में क्रिस्टल नहीं पनेंगे देखिए इसका कलर अभी भी चेंज नहीं हुआ है हमें इसे थोड़ा और पकाना है देखिए ये हलकी हलकी लाल होने लग गई है अब मैं इसे चेक करूँगी मैंने एक कटोरी में पानी लिया है अब मैं इसमें कुछ बूंदे शूगर सिरप की डालूँगी देखिए ये कड़क होके तूट रही है मतलब हमारी शूगर सिरप तयार है अब मैं फ्लेम को ओफ कर दूँगी अब मैं फटा-फट से सूगर सिरप को रोस्ट की वे तिलों में डाल दूँगी अब मैं इसमें थोड़ा सा पिस्ता, इलाइची पाउडर और केसर भी डाल दूँगी इससे हमारी तिलपटी का टेस्ट और बढ़ जाता है मैं इन्हें फटा-फट से मिक्स कर लूँगी अब मैं थोड़ा सा तयार कियावा तिलपटी का मिश्रण डूँगी मैंने चकला और बेलन के थोड़ा सा घी लगा लिया है अब हमें इसे इस तरह से तिलपटी की शेप में बेल लेने है आपको इसे जितना पतला हो सके उतना पतला बेलना है आपको इन्हें फटा-फट बेलना है नहीं तो आपका मिश्रण ठंडा होकर कड़को जाएगा देखिए हमारी तिलपट्टी कितनी अच्छी बनी है इसी तरह हम सारी तिलपट्टी तैयार कर लेंगी ध्यान रखे आपको शुगर सिरफ को ज़्यादा पकाना नहीं है नहीं तो उसमें कड़वा पना जाएगा और इससे तिलपट्टी का टेस्ट खराब हो जाएगा और ब्यावर की तिलपट्टी का कलर बिल्कुल वाइट ही होता है मैंने सारी तिलपट्टी बेल ली है और देखिए ये बिल्कुल कड़क भी हो चुकी है देखिए हमारी तिलपटी जितनी दिखने में अच्छी है उतनी खाने में भी टेस्टी है आपको तिलपटी के इस तरह से पेपर लगा की रखना है नहीं तो ये चिपक कर खराब हो जाएगी आप इसे एर टाइट कंटेनर में कितने भी दिन के लिए स्टोर करके रख सकते हैं अगर आपको ये रेसिपी पसंदा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें और अगर आप मेरे चनल पे नए है तो मेरे चनल को सब्सक्राइब करें